आज है सेटरडे एक सेटरडे के सुभे में आपका स्वागत है हमारे इस चैनल में अब देख रहे हैं कि आभीर यहां पर रेडी हो रहा है आपको ऐसा लग रहे हैं कि आभीर इतना जल्दी क्यों रेडी हो रहा है एक्चली हम लोग को बाहर जाना है अभी लगभग यहां पर बज रहा है दस बज रहा है तो हम लोग रेडी हो रहे हैं क्योंकि हम लोग का बुस्टर डोस वैक्सिन लेना है मेरे और मेरे हस्बेंट को तो हम लोग रेडी हो जा रहे हैं अभी हम लोग जल्दी से मैं पूजा पसंद है जो हम लोग भगवान को देते हैं तो उसको बहुत खाना पसंद है तो मैं जब भी पुजा देती हूं तो उसको वो चाहिए पहले तो हम मैं पुजा दे देती हूं फिर हम लोग निकलेंगे प्रवज के चैरी महां के थाहिए बना सर देती हैं और शेती ही तो हम झाले पुजा जब पत्र करें पर कर दो निकले है तो मैं पने खाले स्वInPेॉश निकाषजा झाले हम देती ही जड़ पने ए हम भी बहुब करेंगे ज्सकोムा जब पने को उब प्रहां। तो यहां पर मेरा पूजा देना हो गया है अभी मैं निकलूँगी तो माभी मास्क ले लिया और बैग ले लिया तो अभी अभी यह चोटी वह उसको बना के दिया क्योंकि अभी उसका बाल बहुत जादा बड़ा हो गया है तो अभी उसके आँख में आता है तो उसको बहुत प्रॉब्लम होता है तो हम लोग सोच रहे कि उसका बाल कटवा देंगे तो शायद कल करेंगे या देखते हैं कब टाइम मिलता है तो अभी हम लोग रेडियोंगी इसलिए तब से वो कंगी लेके घूम रहा है मेरा कंगी लेके तो देखते रहें अभी हम लोग निकलेंगे तो उसका जूता पहना रहा है क्योंकि वो हमेशा चलना चाहा रहा है आजकल तो आज उसको वो सोने के बाद एक बास होता है फिर से लगभग नौ बजे पर आज सोया नहीं पता नहीं कितने देर तक जगेगा तो यह हम लोग अभी निकल रहा है तो यह पूरा पार्किंग तक यह चल के ही जाएगा तो हमारा फोर्थ फ्लोर पे है अपार्टमेंट यह देखिए उसको यहाँ पर वो डेली स्कूल जाता है अपने पापा के साथ तो ऐसे ही जाता है देखिए कैसे कूद रहा है तो हमारा पार्किंग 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 जाता है तो हमारा पार्किंग पार्किंग जाता है तो हम लोग आ गए है पुलो हस्पिटल हम लोग का वहीं पे आया मतलब बुकिंग हुआ था तो ज्यादा टाइम नहीं लगा लगभग दस मिनिट पर हम लोग हमारा जल्दी हो गया है इसलिए हम लोग सोच रहे थी कि थोड़ा शॉपिंग करने जायेंगे हम लोग ऐसा प्लान था कि आज शाम को जाएंगे या कल सुबह मतलब संडे सुबह को जाएंगे पर जल्दी हो गया इसलिए हम लोग आज ही जा रहे हैं और हम लोग विशाल मेगा मार्ट से शॉपिंग करते हैं जो हमारे इस रास्ते में पढ़ता है दो तीन मिनिट लगता ह वहां से तो यह देखिए यह वाला है विशाल मेगा मार्ट चलि अंदर जाके फिर दिखाते है आपको तो आगे हम लोग विशाल मेगा मार्ट के अंदर आप सिर्प उसका एक्स्प्रेशन देखिए चारों तरफ कैसे वह एक्स्प्रोर कर रहा है सब चीज तो वह बहुत है अंदर आने के बाद तो अभी शुरू करेंगे उसका शापइंग से ही देखते रहीं क्या-क्या शाप्पिंक करते उसके लिए तो आगये हम लोग जूते का सेक्शन में तो बहुत दिन सेलेक्शन कर रहने हैं लिए तो देखते रहीं है पीलो आप देख रहे हैं वो अभी ने खुद चॉइस किया है तो अभी चलते हैं काप के सेक्षन में तो यहां पे यह तो मेरा सेक्षन है नहीं फिर भी चलो आप रोको दिखा देते हैं तो हमारा शॉपिंग कंपलीट हो गया है आप देख रहे हैं पीछे पुड़ा भड़ती है यह जो आप देख रहे हैं पीछे गद्धा वद्धा मैट्रिस तो यह हमारा नहीं है मेरी सिस्टर भी आई थी तो वह उनका ही है फिर हम लोग जा रहे हैं अभी घर बहुत ताइम हो गया है लगबग दो घंटा तो होई गया होगा अभी लगबग एक तो बज़ रहा है अभी जाके फिर हम लोग भी खाएंगे बहुत भूख भी लगा है यह शाम का वक्त है फिर से बारिस स्टार्ट हो गया है आप देख रहे हैं बहुत जोर से बारिस हो रहा है सुबह को लग नहीं रहाता है इतना धूप था कि बारिस होगा पर बैंगलोर में ऐसा ही है सुबह को धूप होता है फिर शाम को बारिस होता है यह हम लोग फिर सुबह शॉपिंग होने के बाद आके फिर शूट नहीं कर पाए क्योंकि फिर बच्चे को खिलाना था फिर व अब इतना टाइम में आने का मुझा मिला, फेस टू फेस. तो आपको को दिखाए था कि recently मेग मुझा करने कहते तो अभी आपको दिखाएंगे कि क्या क्या सब्सो स defense. तो या देखे मेरा स ужас में सब रखा हुआ है . इधेर सब एक एक करके दिखाते हैं ठीक है फरस्ट अफर ये एक पीलो लिया है ऐसे सिंपल जस्ट शो के लिए है सोफे में रखने के लिए तो अब फिर बच्चे के लिए बैट बॉल विकेट सब है और ये इसको नहीं कुलेंगा आपको समझ में आ रहा है बैट बॉल सब ह और ये दोनों कप लिया चाय पीने के लिए अभी ये हस्बेंट के लिए एक टी-शिट लिया है ये सब अभी वीशाल में के मट में हम लोगी शॉपिंग करने जाते है तो वह बहुत सस्ते में मिलता है नहीं तो बाहर बहुत महंगा होता है नॉर्मल मॉल में जाएंगे तो इसलिए हम लोग इधर ही आता है शॉपिंग करने और ये हजबेंट का एक चपल लिया लास्ट में बेटे का दिखाएंगे उसका बहुत सारा है बहुत सारा शॉपिंग हुआ है उसका इमेल ये मेरा एक है चपल लिया है एक बोटल लिया ये एक स्कॉच गाइट लिया है और ये एक क्लिक लिया और ये गरम चीजे रखने के लिए ये स्टेंड जो होता है स्टेल का वो लिया है ये सब बहुत सस्ते में ये सब एक ट्वेंटी नाइं डूपिस का है मतलब यहां के जो बाहर का रेट है उसकी हिसाब समरों बोल रहा है कि सस्ता है तो अभी ये कुछ कीचन का कुछ लिया है ये एक सॉस पैन लिया है बड़ा ही है ये इसमें आप मेल करम कर सकते हैं चाय बना सकते हैं ये एक छोटा कड़ाई लिया है ये हम लोग इंडाक्शन में भी उसकर सकते हैं नॉर्मल गैस टोब में भी उसकर सकते हैं उसके हिसाब से लिया है ये एक फ्राइंग पैन है जो नॉन स्टिक का है ये प्रिस्टीज का है ये हम लोग अक्चलि 3 सेट में हमने ख़िया है ये एक है और ये एक है ये हमने अशे लिया है जो लोग इंडाक्शन में भी उसकर सकते हैं और नॉर्मल गैस टोब में भी वर एक है तो वो अभी निकालना भूल गया है एक नॉर्मल तबा टाइप का है और एक रोटी बनाने के लिए एक तबा लिया है ठीक है अभी अभी आते हैं अभी के शॉपिंग पे उसका शॉपिंग कभी इंट्रेस्टिंग रहा है क्योंकि वह पहली बार शॉपिंग करने गया है खुद से तो हम लोग उसको लेके गए क क्योंकि उसका जो चप्पल खरिदने का है अभी तो चलने लगा है आप देखे है तो उसमें उसको तो पहन के टेस्ट करवा के उसको मताब ही लेना है तो वह बहुत जाके बहुत एक्साइटेड हो गया था तो आप तो देखे ही होंगे पहले हम लोग ने वीडियो में दि गिरना जाए तो एसा दो-तिन कलर का था हम ने उसको पूछा कि कौन सा कलर चाहिए ऐसा ग्लू था फिर यह ब्राउन कलर का था तो उसको यह बहुत पसंद ब्लू कलर यह भी ची पीद्ध राउन है इसमें मंंकी है तो यह बहुत पसंद आपको दीख रहे हैठी कि इस में थे कि खों तो आप ढहर देख वह कि बाुड पसंद आया तो इसलों ही ले लिए यह वो पहन kitchen रहे तो वह बार बर भागे जा रहा था तो वीडियो में आपको दिखाए है तो और एक लिया है Interesting चीज उसके लिए यह है उसका एक cute सा सैंडंल बोल सकते हैं घर में आके भी वो इसको ले मेले के इसको पहन के जा रहा हूं एक पैर में यह पहन रहा वीडियो नहीं कर पाए उस टाइम पर आपको फिर कभी दिखाएंगे फिर उसका एक बैठने के लिए एक छोटा सा चेयर लिया यह भी बहुत सारे कलर खाता है पिंक का यलो था ब्लू था यह तो बहुत यह उसको पसंद आया यह भी वह बैठ रहा था काफी बढ़ और जो मेन उसका एक है वो है यह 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 दिखिए यह उसका एक टॉय है कोई नहीं बोल सकते इसको क्या हो लेंगे कार टाइप का है इसमें बैटरी देंगे तो फिर हमारे यह भी घूमेंगा मतलब यहां पर बहुत सारा आवाज भी निकलता है आपको दिखाएंगे उसका तो आज का वीडियो इतना ही अप कमेंट सेक्शन में बताइए कि कैसा लगा यह शॉपिंग हॉल बिग शॉपिंग हॉल तो आज के लिए इतना ही आपका सपोर्ट का हमको बहुत जरुवत है तो उसके लिए आप लाइक किजिए शेयर किजिए सब्सक्राइब किजिए और बेल आइकन तब आना मत भूले कि सब नोटिफिकेशन आये आपको वीडियो आने पेए बाई बाई